प्यार हमेशा साथ रहने का नाम नहीं है। कभी कभी आपको अपने चाहने वालों को बचाने के लिए उनसे हमेशा के लिए दूर जाना पड़ता है। वेल, आज की हमारी कहानी एक ऐसी लव स्टोरी पर बेस्ड है जिसका थ्रिल और रोमांस दोनों कमाल है। So without wasting any time चलिए स्टार्ट करते हैं आज की फिल्म की कहानी को। Hollywood silver screen presenting Awake. कहानी की शुरुआत में हमें एक इंफॉर्मेशन दी जाती है जिसमें यह बताया जाता है कि हर साल ऑपरेशन के वक्त 21 मिलियन लोगों को एनेस्थीसिया दिया जाता है, जिनमें से तीस हजार लोग ऐसे हैं जिन पर इसका कोई असर ही नहीं होता है। मतलब उनकी बॉडी ऑपरेशन के वक्त पैरालाइज तो होती है, पर जो भी उनके साथ हो रहा होता है उसका दर्द उन्हें बहुत ज्यादा महसूस होता है, जिसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। जिसके बाद फिर हमें डॉक्टर जैक को दिखाया जाता है, जो कि एक सर्जन है जो अपने ऑफिस में बैठे हैं, जहां वो अपनी लाइफ का एक किस्सा सुनाते हैं जो उनके दोस्त क्ले के बारे में है। जिसके बाद कहानी सीधा फ्लैशबैक में चली जाती है, जहां हमें क्ले और उसकी गर्लफ्रेंड सैम को दिखाया जाता है। वो दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और एक साथ एक ही घर में रहते हैं, जिनके इस रिलेशनशिप के बारे में अभी ज्यादा लोगों को नहीं पता है। पर क्ले डिसाइड करता है कि आज वो हिम्मत जुटाकर अपनी मॉम से इस रिलेशनशिप के बारे में बात करेगा, क्योंकि क्ले को और स्पेशली सैम को उनका छिप छिप के मिलना पसंद नहीं था। वो क्ले से जल्द से जल्द शादी करना चाहती है, जिस पर क्ले उसको प्रॉमिस भी करता है कि आज वो उनके रिलेशनशिप के बारे में अपनी मॉम से जरूर बात करेगा। पर क्ले थोड़ा सा डरा हुआ है क्योंकि सैम उसकी मॉम की पर्सनल असिस्टेंट है और इस बारे में अपनी मॉम से उसे बात करने में थोड़ा सा डर लगता है, जिसका रीजन ये है कि क्ले एक रिच फैमिली से बिलोंग करता है और उसकी फैमिली में बस उसकी मॉम है, क्योंकि उसके डैड की डेथ पहले ही हो चुकी थी जब क्ले छोटा था, जिसे बस अपने डैड के बारे में इतना ही पता था कि वो क्ले से बहुत प्यार करते थे। और अब क्ले ये सोचने लगता है कि अगर उसकी मॉम ने सैम को एक्सेप्ट नहीं किया तो क्या होगा। वो ये सब बातें सोच ही रहा होता है कि तभी सैम उसे कार से एक हॉस्पिटल के बाहर ड्रॉप करती है और वो सैम को ये कहकर चला जाता है कि आज वो जरूर अपनी मॉम से उनके रिलेशनशिप के बारे में बात करेगा। जिसके बाद क्ले डॉक्टर जैक से मिलता है, जो उसका एक बहुत अच्छा दोस्त भी है। वो दोनों आपस में बैठकर बात कर रहे होते हैं, जहां जैक उसे उसके होने वाले ऑपरेशन के बारे में बताता है कि ऑपरेशन के दौरान गलतियां भी हो सकती हैं और जब पेशेंट की डेथ हो जाती है तो लोग हमेशा डॉक्टर्स को ही ब्लेम करते हैं। अब यहाँ पर सीन ऐसा है कि क्ले के हार्ट का ऑपरेशन होने वाला है, जिसके लिए उसे हार्ट ट्रांसप्लांट कराना होगा क्योंकि उसका हार्ट बहुत वीक है और जब हार्ट मिल जाएगा तब उसका ऑपरेशन होगा। पर क्ले अपने दोस्त डॉक्टर जैक पर ब्लाइंडली बहुत ज्यादा ट्रस्ट करता है, इसीलिए वो अपना ऑपरेशन भी जैक से ही कराना चाहता है। पर जैक उसे ऑपरेशन के दौरान होने वाले सभी खतरों के बारे में पहले ही बता देता है कि इसमें बहुत ज्यादा रिस्क है, जिसमें तुम्हारी जान भी जा सकती है, इसलिए मैं तुम्हें सजेस्ट करता हूँ कि जो भी तुम्हारा जरूरी काम है तुम उसे जल्द से जल्द पूरा कर लो, क्योंकि कल का कोई भरोसा नहीं कि तुम रहो या फिर ना रहो, और अगर किसी से प्यार करते हो तो उसका इजहार कर दो, क्योंकि तुम्हारे पास अब ज्यादा वक्त नहीं बचा है। जिसको सुनकर क्ले वहां से चला जाता है और अपनी मॉम से मिलता है, जो एक बहुत बड़े डॉक्टर के साथ होती है जिसका नाम जोनाथन है।
वो सभी एक कार में बैठे हैं, जहाँ क्ले की मॉम उसको बोलती है कि मैं तुम्हारा ऑपरेशन डॉक्टर जोनाथन से कराना चाहती हूँ, जिसके लिए वो क्ले को फोर्स भी करती है। वो क्ले को ये भी बोलती है कि डॉक्टर जोनाथन बहुत माहिर है और बाकी सर्जन से काफी बेटर हैं, जिन्होंने बड़े बड़े सेलिब्रिटीज तक के ऑपरेशन किए हैं। साथ ही में वो बहुत मशहूर भी हैं। पर क्ले अपनी मॉम की बात मानने से इनकार कर देता है, क्योंकि वो अपने दोस्त जैक पर ट्रस्ट करता है और वो उसी से ऑपरेशन करवाना चाहता है। अब हमें उसी रात का सीन दिखाया जाता है। आज क्ले की एक बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है। दरअसल वो एक ऑफिस पार्टी है जहां पर क्ले एक जापानीज कंपनी से मिलता है, जिनसे वो इस तरह बात करता है जिससे वो जापानीज कंपनी उसके कॉन्फिडेंस और एटीट्यूड को देखकर उनकी कंपनी के साथ डील करने के लिए मान जाते हैं, जिसे देख क्ले की मॉम को उस पर बहुत ज्यादा गर्व होता है। और उसी कॉन्वर्सेशन में उसकी मॉम उसके डैड के बारे में पूछती है कि क्या तुम्हें उनके बारे में कुछ भी याद है, जिस पर क्ले अपनी मॉम से बोलता है कि मैं बस इतना जानता हूँ कि वो एक बहुत अच्छे इंसान और एक बहुत अच्छे बिजनेसमैन थे, जिनकी जगह शायद मैं कभी नहीं ले पाऊंगा। दरअसल में क्ले को अपने डैड के बारे में ज्यादा बात करना पसंद नहीं था, क्योंकि जब वो छोटा था तभी उनकी डेथ हो गई थी। वो दोनों इस बारे में बात ही कर रहे होते हैं कि तभी वहां पर सैम आ जाती है, जो क्ले की मॉम की पर्सनल असिस्टेंट है, जो उन्हें उनके काम से रिलेटेड कुछ बातें और कुछ अपॉइंटमेंट्स के बारे में बताती है। क्ले भी वहीं पर मौजूद होता है, जिसको देखकर सैम समझ जाती है कि उसने अभी तक अपनी मॉम से उनके रिलेशनशिप के बारे में बात नहीं की है, जिस वजह से सैम गुस्सा होकर वहां से चली जाती है। अब बाहर बारिश हो रही है और सैम को इस तरह गुस्से में जाता देख क्ले भी उसके पीछे चला जाता है, लेकिन सैम उस पर बहुत नाराज है। वो उस पर गुस्सा करती है क्योंकि उसने उससे प्रॉमिस किया था कि वो अपनी मॉम से इस बारे में बात करके रहेगा। क्ले उसे मनाने की कोशिश करता है लेकिन वो नहीं मानती है, जिसके बाद वो डिसाइड करता है कि अब वो अपनी मॉम को सब कुछ बता देगा। जिसके बाद वो सैम को अपने साथ घर लेकर जाता है और अपनी मॉम को अपने रिलेशनशिप के बारे में सब कुछ बता देता है, जिसे सुनकर क्ले की मॉम शॉक्ड रह जाती है। साथ ही में वो बहुत गुस्से में होती है। वो क्ले को बोलती है कि मैं इस रिश्ते को कभी नहीं मानूंगी, जिसकी वजह थी यकीन, क्योंकि उन्हें सैम पर ट्रस्ट इश्यूज थे। जिस पर वो क्ले से कहती है कि तुम्हें हम दोनों में से अब किसी एक को चुनना होगा, जो बात क्ले को बिल्कुल पसंद नहीं आती है और वो उनकी बात को नहीं मानता है। जिसके बाद वो सैम को वहां से लेकर चला जाता है, लेकिन कुछ ही दूर जाने पर उसकी तबीयत बिगड़ने लगती है। पर उसकी किस्मत आज बहुत अच्छी थी क्योंकि उसके साथ सैम थी, जो हमेशा उसके प्रिस्क्रिप्शंस अपने साथ रखती है, जिसे लेने के बाद उसे थोड़ा ठीक लगता है। और तभी क्ले ये डिसाइड कर लेता है कि वो आज ही सैम से शादी करेगा, क्योंकि उसे रियलाइज हो गया था कि उसके पास अब ज्यादा वक्त नहीं बचा है। जिसके बाद वो अपने दोस्त जैक को बुलाता है, जो शादी कराने में उसकी पूरी हेल्प करता है। उन दोनों की शादी हो जाती है और वो दोनों साथ बहुत खुश होते हैं। जिसके बाद फिर सैम और क्ले को घर पर साथ में क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हुए दिखाया जाता है। लेकिन तभी क्ले को उसके मोबाइल पर हॉस्पिटल से एक मैसेज आता है, जिसमें यह लिखा होता है कि क्ले के लिए एक नए हार्ट का इंतजाम हो गया है और अब उसका हार्ट ट्रांसप्लांट किया जा सकता है। जिस बात को सुनकर क्ले और सैम बहुत खुश होते हैं और फिर अगले दिन वो हॉस्पिटल जाते हैं, जहां पहुंचने पर जैक क्ले को सभी डॉक्टर से इंट्रोड्यूस करवाता है, जहां पर क्ले की मॉम भी डॉक्टर जोनाथन के साथ हॉस्पिटल पहुंच जाती है। वो क्ले को एक बार फिर से अपना ऑपरेशन डॉक्टर जोनाथन से कराने के लिए कन्विंस करती है, पर क्ले मना कर देता है।
जिसके बाद जैक क्ले को ऑपरेशन के लिए ले जाता है, जहाँ सैम उसे मोटिवेट करती है और हौसला देती है कि वो ये कर सकता है और उसको कुछ भी नहीं होगा। और जब उसका हार्ट ट्रांसप्लांट सक्सेसफुली हो जाएगा तो वो दोनों अपनी ज़िंदगी की एक नई शुरुआत करेंगे। जिसके बाद वो वेटिंग रूम में चली जाती है, जहाँ पर क्ले की मॉम भी होती है, जो वेंडिंग मशीन से कुछ ड्रिंक्स ले रही होती है, पर वो मशीन काम नहीं करती है, जिस पर सैम उनकी मदद करते हुए बोलती है कि कभी कभी डबल प्रेस करने से मशीन ओपन हो जाती है, और होता भी ऐसा ही है, जहाँ अब दूसरी तरफ़ ऑपरेशन थिएटर में डॉक्टर्स को दिखाया जाता है, जो ऑपरेशन करने के लिए बिल्कुल रेडी है, पर तभी उन्हें एक खबर मिलती है कि जो डॉक्टर ऑपरेशन के लिए आने वाले थे, वो किसी वजह से नहीं आ पाएँगे, जिनकी जगह एक नया डॉक्टर आता है, जिसका नाम डॉक्टर लैरी होता है, जिसके आने से सभी डॉक्टर थोड़ा पैनिक करते हैं, जहाँ एक डॉक्टर जिसका नाम पुटनम होता है, वो डर जाता है, पर जैक उसको बोलता है कि बस डॉक्टर चेंज हुआ है, पर हमारा प्लान वही रहेगा, जिसके बाद वो सभी ऑपरेशन की तैयारी करने लगते हैं। अब जैक क्ले को एनेस्थीसिया का इंजेक्शन लगाता है, जिससे उसे कुछ भी महसूस नहीं होगा और वो ऑपरेशन के वक्त बेहोश हो जाएगा। पर ऐसा नहीं होता है, क्योंकि क्ले उन तीस हज़ार लोगों में से एक होता है, जिसके बारे में कहानी की शुरुआत में बताया गया था। एनेस्थीसिया का क्ले पर पूरा असर नहीं होता है, उसकी बॉडी तो पैरालाइज स्टेट में होती है, पर उसके साथ जो भी हो रहा होता है वो उसे अच्छे से महसूस कर पाता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि जैक उसकी बॉडी में एक कट लगाता है, जिससे क्ले को बहुत ज़्यादा दर्द होता है, पर वो कुछ भी नहीं कर सकता था, क्योंकि डॉक्टर्स को भी यही लग रहा था कि वो बेहोश है। इसीलिए दर्द से बचने के लिए वो अपना ध्यान भटकाता है और सैम के साथ बिताए कुछ मोमेंट्स को याद करने लगता है, जहां वो कुछ हद तक अपने ब्रेन पर काबू पा भी लेता है। पर एक टाइम के बाद उसके ब्रेन में वो सभी मोमेंट्स आने लगते हैं, जैसे कि उसके डैड की डेथ कैसे हुई, उसके स्कूल का वक्त, सैम से उसे कैसे प्यार हुआ और उसकी दोस्ती जैक से कैसे हुई। पर कुछ देर के बाद वो धीरे धीरे अपनी यादों पर काबू पाने लगता है, जिसके बाद फिर वो सैम की यादों को शुरुआत से सोचने लगता है कि पहली बार वो कैसे मिले और कैसे उन्हें प्यार हुआ। वो ये सब सोच ही रहा होता है कि तभी हमको ये भी पता चलता है कि सैम को वहाँ हो रही सारी बातें सुनाई दे रही हैं, मतलब उसका ब्रेन कॉन्शियस है। एक तरफ वो सैम के बारे में सोच रहा है और दूसरी तरफ उसे वो भी सुनाई दे रहा है जो डॉक्टर्स बात कर रहे हैं। जिसके बाद फिर सैम और क्ले की मॉम को वेटिंग रूम में वेट करते हुए दिखाया जाता है, जहां सैम के पास एक डॉक्टर आकर बैठ जाता है। वो उससे बात करने की कोशिश करता है कि शायद मैंने तुम्हें पहले यहाँ पर देखा है, पर जब सैम उसे अपनी मैरिज रिंग दिखाती है तो वो डॉक्टर वहां से चला जाता है। पर सैम की उस रिंग को क्ले की मॉम भी देख लेती है, जिसे इस बारे में पता चल जाता है कि उन दोनों ने शादी कर ली है, जो बात उनको बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। वो सैम पर गुस्सा करने लगती है, पर तभी सैम से उसका बैग नीचे गिर जाता है, जिसमें कई सारी मेडिसिन की बोतल रखी होती हैं, जो किसी और की नहीं बल्कि क्ले की है। और ये देखकर क्ले की मॉम का दिल पिघल जाता है। उन्हें रियलाइज हो जाता है कि सैम एक अच्छी लड़की है जो क्ले की परवाह और उससे सच्चा प्यार करती है। उन्हें ये भी पता चल जाता है कि क्ले की एलर्जीज के बारे में भी सैम को सब कुछ पहले से ही पता है, जिसे जानने के बाद वो थोड़ा इमोशनल हो जाती है। पर सैम उन्हें जाकर गले लगाती है और हिम्मत देती है। जिसके बाद अब हमें ऑपरेशन थिएटर का सीन दिखाया जाता है, जहां उन सभी का ब्रेक हो गया है और डॉक्टर लैरी रूम से बाहर चले गए हैं जो उन पर नजर रखे हुए थे, जिनके जाते ही वो सब बातें करने लगते हैं। जहां जैक उनके पास आकर उनसे बोलता है कि डॉक्टर लैरी शायद एक जासूस है, जो हम पर नजर रख रहे हैं। हमें ये बहुत ध्यान से करना होगा, क्योंकि अगर किसी को ये बात पता चली कि हम गलत हार्ट ट्रांसप्लांट करके क्ले को मारना चाहते हैं तो हम सभी को जेल जाना पड़ सकता है। ये सभी बातें क्ले भी सुन रहा होता है, जिससे सुनकर अब क्ले के होश उड़ने लगते हैं। वो हैरान है कि उसका दोस्त उसको मारना क्यों चाहता है। उसको बहुत बुरा फील होता है, लेकिन वो अपनी जान बचाने के लिए वहां से उठकर जाने लगता है। और जब वो खड़ा हो जाता है तो वो देखता है कि उसकी बॉडी तो ऑपरेशन बेड पर ही पड़ी है, जहां हमको ये पता चलता है कि जो भी क्ले सोच रहा होता है वो उसकी इमेजिनेशन है, पर सच्चाई तो ये है कि वो अभी भी ऑपरेशन बेड पर ही लेटा हुआ है। पर अपने इमेजिनेशन में वो ऑपरेशन थिएटर से बाहर आता है और डॉक्टर जैक से सवाल जवाब करने लगता है, पर कोई भी उसको नहीं सुन पाता है क्योंकि वो क्ले की इमेजिनेशन है। जिसके बाद सैम को दिखाया जाता है जो डॉक्टर लैरी से पूछती है कि अंदर ऑपरेशन कैसा चल रहा है, जहां पर सैम ये भी नोटिस कर लेती है कि लैरी इस हॉस्पिटल में काम नहीं करता है। जिसके बाद उसको थोड़ी चिंता होने लगती है क्योंकि लैरी ड्रंक है और सैम को ये जानना है कि अंदर ऑपरेशन थिएटर में क्या हो रहा है। जिसके बाद वो सीधा ऑपरेशन थिएटर में चली जाती है और डॉक्टर पुटनम से पूछती है कि आखिर यहाँ पर हो क्या रहा है, डॉक्टर लैरी को किसी और की जगह कैसे रिप्लेस किया जा सकता है। वो ये भी पूछती है कि उनका प्लान कैसा चल रहा है, जिस पर पुटनम उसको बोलता है कि तुम चिंता मत करो क्योंकि लैरी को कुछ भी पता नहीं चलेगा, सब कुछ प्लान के हिसाब से ही चल रहा है। जिनकी ये बातें क्ले भी सुन रहा होता है जो वहीं पर मौजूद है। और ये सारी बातें सुनकर क्ले का दिल पूरी तरह से टूट जाता है, क्योंकि जिससे वो सबसे ज्यादा प्यार करता है उसने ही उसे इतना बड़ा धोखा दिया। असल में सैम भी डॉक्टर जैक और उन सभी लोगों के साथ मिली हुई है जिन पर मिलियन डॉलर्स का केस चल रहा होता है, जिसे वो जिंदगी भर काम करके भी नहीं चुका सकते हैं। इसीलिए वो सब मिलकर एक प्लान बनाते हैं जिनकी मुलाकात क्ले से होती है। उसके बारे में उन्हें पता चलता है कि वो बहुत रिच फैमिली से है जिसका हंड्रेड मिलियन डॉलर्स का इंश्योरेंस है। और ये सब जानने के बाद जैक और उन सभी ने मिलकर एक प्लान बनाया था जिसमें शुरू से लेकर अंत तक सब मिले हुए थे, जैसे जैक का क्ले से मिलना और उसका दिल जीतना, उसका अच्छा दोस्त बनना और हर चीज में उसका साथ देना। वहीं दूसरी तरफ सैम का उसकी मॉम का असिस्टेंट बनना और धीरे धीरे क्ले से नजदीकियां बढ़ाना, जो सब कुछ एक प्लान का हिस्सा था ताकि सैम की क्ले से शादी हो सके। जिसके बाद जैक ऑपरेशन करते वक्त क्ले को मार देगा, जिसकी वजह से क्ले की सारी जायदाद उसके नाम हो जाएगी, क्योंकि लीगली अब वो क्ले की वाइफ बन चुकी है। जिसे जानकर क्ले बहुत ज्यादा निराश हो जाता है। उसे पछतावा हो रहा होता है कि क्यों उसने अपनी मॉम की बात नहीं सुनी। लेकिन कहानी में अभी एक और ट्विस्ट आना बाकी है, क्योंकि अचानक से जैक ऑपरेशन पूरा करने से मना करने लगता है। उसे लगने लगता है कि वो गलत कर रहा है, साथ ही उसे जेल जाने का भी डर होता है। पर सैम उसके पास आती है और उसको समझाती है कि उन्हें ये करना ही होगा, ये करना बहुत जरूरी है और अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो कभी भी केस के करोड़ों रुपए नहीं चुका पाएंगे। पर अगर ऐसा उन्होंने कर दिया तो सब कुछ ठीक हो जाएगा और जिंदगी भर उन्हें कभी भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। जो सारी बातें क्ले भी सुन रहा होता है, जो समझ जाता है कि ये दोनों पहले से एक साथ मिले हुए हैं। जिसके बाद सैम जैक से कहती है कि उन्हें इसे जल्दी खत्म करना होगा, जिसके बाद वो क्ले का हार्ट बदल देते हैं, जहां हम देखते हैं कि क्ले की आंखों से आंसू भी आने लगते हैं। वो बहुत ज्यादा दर्द में होता है और तभी सैम जैक को वो इंजेक्शन देती है जिससे क्ले को लगाने के बाद उसकी मौत हो जाएगी। शुरुआत में तो जैक डरता है, पर सैम के फोर्स करने पर वो उस इंजेक्शन को लगा देता है, जिसकी वजह से क्ले की मौत हो जाती है। अब हमें दिखाया जाता है कि क्ले के मरने के बाद क्ले की सोल उसके इमेजिनेशन से अपने घर जाती है, जहां पर वो बहुत ज्यादा दुखी होता है। जिसके बाद जैक क्ले की मॉम के पास जाकर उनको ये बताता है कि जो हार्ट उन्होंने क्ले की बॉडी में ट्रांसप्लांट किया था वो उसकी बॉडी ने रिजेक्ट कर दिया है, जिसकी वजह से उसकी मौत हो गई है। जिसे जानकर क्ले की मॉम बहुत बुरी तरह से रोने लगती है। लेकिन तभी वहां पर डॉक्टर लैरी उनके पास आ जाता है और कहता है कि उन्हें जल्दी क्ले को बाईपास से निकालना होगा, जिसके लिए मुझे आपकी परमिशन चाहिए। क्ले की मॉम को समझ ही नहीं आता है कि वो क्या कह रहा है, जिस पर डॉक्टर लैरी उन्हें बताता है कि आपका बेटा अभी भी आर्टिफिशियल बाईपास के जरिए जिंदा है, जो ज्यादा वक्त तक जिंदा नहीं रहेगा। अगर उनके पास हार्ट होता तो वो जिंदा हो सकता था। जिस पर क्ले की मॉम बोलती है तो जाओ जल्दी से हार्ट का इंतजाम करो, पर डॉक्टर लैरी बोलता है कि आपका ब्लड ग्रुप बहुत रेयर है, जिस वजह से हार्ट मिलने में परेशानी आ सकती है। जिसके बाद क्ले की मॉम कुछ सोचती है और कुछ देर बाद उसकी मॉम की डेथ हो जाती है। असल में जब उसकी मॉम को क्ले की डेथ के बारे में पता चला था तो सैम कुछ देर के लिए अपना बैग छोड़कर कहीं चली गई थी, जिसे चेक करने पर उसे कुछ मेल्स मिले थे, जिससे उन्हें सैम पर शक हो गया था और उसके रियल आइडेंटिटी के बारे में पता चल गया था, जिसकी वजह से उन्हें उनके प्लान के बारे में थोड़ा बहुत अंदाजा हो गया था। इसीलिए अपने बेटे की जान को बचाने के लिए वो सैम के बैग में पड़ी सभी मेडिसिन को खा लेती है ताकि वो अपने बेटे क्ले की जान बचा सके। और मरने से पहले उसने सारी बातें डॉक्टर जोनाथन को बता दी थी, जिसके बाद डॉक्टर जोनाथन अपनी टीम के साथ क्ले की मॉम के हार्ट को क्ले की बॉडी में ट्रांसप्लांट करने लगते हैं ताकि क्ले की जान बच सके। और उनके ऑपरेशन थिएटर में आते ही पहले वाले सभी डॉक्टर्स वहां से भागने लगते हैं, क्योंकि उन्हें पता चल चुका था कि पुलिस यहाँ आने वाली है और सब अरेस्ट होने वाले हैं। डॉक्टर जोनाथन भी समझ जाते हैं कि जैक ने क्ले के साथ क्या किया है, जिसके बाद हम क्ले की मॉम को क्ले के साथ देखते हैं, जिसकी सोल मरने के बाद क्ले के पास जाती है और अपनी मॉम को अपने पास देखकर क्ले शॉक्ड रह जाता है। वो अपनी मॉम से इस बारे में पूछता है कि ये सब कैसे हुआ, जिसके बाद क्ले की मॉम क्ले को अपने किए हुए सैक्रिफाइस के बारे में बताती है, जिसे जानने के बाद क्ले बहुत ज्यादा निराश हो जाता है। अब वहीं दूसरी तरफ हमें ओपन थिएटर का सीन दिखाया जाता है, जहां क्ले के हार्ट ट्रांसप्लांट का ऑपरेशन डॉक्टर जोनाथन कर रहे हैं और तभी वहां हॉस्पिटल में पुलिस आ जाती है, जहां वो उन डॉक्टर्स को पकड़ने लगती है। पर जैक सैम को अपने ऑफिस में लेकर आ जाता है, जहां वो सैम को वहां से भागने के लिए बोलता है। पर सैम ये कहती है कि किसी को हमारे प्लान के बारे में नहीं पता है और ना ही चलेगा, वैसे भी मैं क्ले की वाइफ हूँ, इसीलिए बेटर ये रहेगा कि तुम यहाँ से चले जाओ। जिसके बाद वो जैक को उसी ऑफिस में बंद करके जाने लगती है, जहां जैक उसको बोलता है कि जिस सिरिंज को तुमने पकड़ा था उस पर तुम्हारे फिंगरप्रिंट्स हैं, जिसकी वजह से तुम भी फंसोगी। जिसके बाद पुलिस सैम को पकड़ लेती है और जैक भी वहां से भागता नहीं है, क्योंकि उसे अपने किए पर पछतावा था। वहीं दूसरी तरफ क्ले को अपनी मॉम के साथ दिखाया जाता है, जो बिल्कुल ही टूट जाता है, क्योंकि उसकी लाइफ में बस उसकी मॉम ही बची थी और अब उसकी मॉम ने भी उसके लिए अपना सैक्रिफाइस कर दिया है। उसकी जीने की चाह खत्म होने लगती है, जिसके बाद उसकी मॉम उसे समझाती है कि तुम बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो और तुम्हें जीना ही होगा, क्योंकि अगर तुम नहीं जियोगे तो मेरा सैक्रिफाइस बेकार जाएगा। जिस पर क्ले अपनी मॉम को बोलता है कि मैं डैड जितना अच्छा नहीं हूँ और मेरा बिजनेस सेंस भी उनके जैसा नहीं है। क्ले की बातें सुनने के बाद वो बताती है कि उसके डैड इतने भी अच्छे नहीं थे जितना वो समझता है, क्योंकि मैंने बस उनके बारे में तुम्हें अच्छी बातें बताई थी, पर सच्चाई तो ये थी कि उस रात तुम्हारे डैड की मौत किसी एक्सीडेंट से नहीं हुई थी, बल्कि उस दिन वो मुझे मार रहे थे, जिसके बाद वो तुम्हें मारने के लिए आगे बढ़ रहे थे, पर तुम्हें बचाने के चक्कर में मुझे उन पर रॉड से हमला करना पड़ा, जिसकी वजह से वो ऊपर के फ्लोर से नीचे गिरकर मर गए। जिसके बाद फिर मैंने कभी दूसरी शादी नहीं की, क्योंकि मुझे हमेशा से यही डर था कि कहीं दोबारा कोई बुरा इंसान हमारी जिंदगी में ना आ जाए। जहां वो क्ले से ये भी बोलती है कि तुम अपने डैड से कहीं ज्यादा अच्छे हो, इसलिए तुम्हें जीना होगा, जिसे जानकर वो बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाता है। वो अब डिसाइड कर चुका था कि वो अब अपनी मॉम के लिए जिएगा। जिसके बाद अब हमें ये दिखाया जाता है कि क्ले का ऑपरेशन सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाता है, जिसके बाद वो होश में आता है और अपनी आंखें खोलता है। जिसके बाद फिर कहानी का वही शुरुआती सीन दिखाया जाता है जहां पर जैक क्ले की स्टोरी सुना रहा होता है, जिसके साथ ये फिल्म यहाँ पर खत्म हो जाती है। उम्मीद करते हैं कि आपको इस फिल्म की कहानी पसंद आई होगी, जिसमें हमें एक मॉम का अपने बेटे के प्रति एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लव देखने को मिला है। So well that being said, it's time to wrap up our video, लेकिन हम फिर से जरूर मिलेंगे एक और नई इंटरेस्टिंग कहानी के साथ, पर तब तक के लिए धन्यवाद।